हेलो एवरिवन, वेलकम टू ब्राइट स्कसेस, स्टूडेंट्स, अज असीं, सेकेंड वर्ड वार दे मोस्ट मोस्ट इंपोर्टन्ट एम सी क्यों करांगे, तांत चुरू कर दें, आज जिदा साथा पहला कोशन है, कि फासिस्ट शबद केडी पाशा तो लिया गया है, ठीक जिदा जी, फासिस्ट तो कीदी स्थापनों होई सी, फासिवाद दी, ता फासिस्ट शबद, चार तैन ओप्षन ये अपने कोले, अरबी जुनानी ते लतीनी, ता इस दा राइट ओप्षन है, फासिस्ट शबद, लतीनी पाशा तो लिया गया सी, केडे शबद तो लिया जादे, फैसियो शबद तो लिया गया सी, ठीका, अगला कोशन है, फैसियो शबद तो कीवाव है, नंबर एक, डंदा दा समू, नंबर दो, इका गरता दा समू, नंबर तिन, ताना शाई दा समू, ता पा देखना, कि तीन ना द विचों केडा ओप्षन इस दा साई ओप् उने इत्थे दक की मतलवा की की हुंदा सी इटली दी राहता निकेडिया रोम ठीका रोम दा जड़ा समराट हुंदा सी ओ की कारदा सी जदो भी शाशंदे दुरा निकलदा सी ता ओ हाथ विच डंडा रहदा सी ठीक है ए ना दी निशान नी सी गी डंडा रह दा सी ता इसनू डंड़ां दा समूई क्या जान लग गया तै की सी इक प्रकारदी ता ना शाही सी नेक्स्ट कोश्ण है फासी वाद दा संस्थापक काण सी तिन ओप्षन ने अपने कोल हिटलर वुडरो विलसन मूसोलीनी ता फासी वादी दा संस्थापक सी मूसोलीनी पूरा नाम की सी इस दा पूरा नाम सी गा बैनिटो मूसोलीनी ठीक है जी पूरा नाम सी गा बैनेटो मूसोली नी ता मूसोली नी दा जनम कित्थे होया सी इटली देर मेगना चो इटली दा जंपल सी गा ते 1912 वीचे समाजवादी दल दा मेंबर बन गे सी ठीका उस्त बाद हॉली हॉली करके उठ्या ग्रीप परवार दे विच्चों सी गा हॉली हॉ समाजवादी दा चेंट्र होया ठीका समाजवादी विचार तरा चेंट्रस्ट पैदा होया तो हॉली हॉली अग्ये जाके हिटलर देनाल मिल गया है एनने तान्ना शाहिद अकॉर्डिंग बहुत ज्यादा मतलब के कह साग दियां आं तक में चाया नेक्स्ट है मुसोली नी इटली दी सेना विच कदों परती होया तिन ओप्षन ने जी 1914 विच 1915 विच 1913 ता इस दा सही ओप्षन है मुसोली नी परती होया सी 1915 विच ठीका अगला कोश्ण है मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट कोश्ण है कि दा पिप्पल ओफ इटली ए की सी गा ए सी गा समाचार पत्तर ठीका दा पिप्पल ओफ इटली की सी समाचार पत्तर सी गा ता एदा संपादक कौन सी एदा संपादक सी गा बैनेटो मुसोली नी ठीका ज़दे समाजवादी दा गव दे विच्छ शामिल होया 1912 दीगालला जदै शामिल होया सी ता एक पत्री काशी गी अवंती पत्री का ठीका केडी पत्री का सी अवंती तो ज़ज़ा व यह सनु समपाद का बनाया गया ठीका, दा पिपल ओफ इटली एंड वन्ती पत्तर का दसंपाद काउंड सी बैनिटो मुसोलीनी नेक्स्ट कोईशन है 1909 विच केड़े दालदी सापना होई तिन ओप्षन ने अपने कोले फासिस्ट दाल, नाजीवाद दाल, फासीवादी समुव ता 1909 विच फासिस्ट दालदी सापना होई सी, इसदे मेंबर की पहुंदे सी, कालीक मीज पहुंदे सी ठीका, फासिस्ट दालदे जडे मेंबर होंदे सी, वो कालीक मीज पहुंदे सी ता इसदी सापना कीत्ती की ने सी, इसदी सापना कीत्ती सी, मुसोलीनी ने नेक्स्ट कोश्चन है जी मुसोलीनी ने नेशनल फासिस्ट पार्टी दी स्थापना कदों कीती कीजी पार्टी दा पूराना नेशनल फासिस्ट पार्टी ता एक इत्ती सी आप्शन नम्र एक है 1902, दो है 1921, तिन है 1909 ता मूसोलीनी ने स्थापना कित्ती सी 1921 अगला कोशन है कि मूसोलीनी दा जनम कित्ते होया इटली, बुल्गारिया, आस्ट्रिया ता मूसोलीनी जनम होया सी इटली दे विचे, कदम होया सी? 1883 दे वेच, इटली दा एक पेंडसी गा, रो मेगना, रो मेगना ना दे पेंडसी दे विचे मूसोलीनी दा जनम होया सी नेक्स्ट कोश्ण है जी के हीटलर दा जनम किते होः हीटलर वारे तिन्न ओप्शन हे अपने कोल जर्मणी आस्ट्रिय इटली तां हीटलर दा जनम होः सी सारण वियह लगदा के जर्मणी जम लई सी क्योंकि लड़या जर्मनी लई सी ते मर्यावी जर्मनी लई सी ता की होया पर रियालेटी की सी क्यों हो जर्मनी दा नागरी की ही नई सी नागरी कित्थों दा सी ओ नागरी किसी आस्ट्रिया दा ठीको दा जर्म होया सी आस्ट्रिया दे ब्राण दे विच्च कित्थों होया स वी अप्रेल ठीका वी अप्रेल अठारां सो उनान्यमे दे वेच्च लार दा जैनम होया ठीका अगला कोश्ण है हीटलर दा मुख किता की सी तेन ओप्षन ने अपने कोल चितरकारी मजदूर जास फिर संपाद का ता हीटलर स्टार्टिंग दे वीच चितरकारी कारदा सी नेक्स्ट है उन्नीसो चौदा विच सेना विच परती होंते वीरता लई हिटलर ने केडा क्रास प्राप्त किता ज़दो 1994 दे विच हिटलर परती हो गया सेनाच ता अनो असदी महांता देलेई असदी वीरता देलेई बहादरी देलेई एक क्रोस प्राप्त होया सी ता ओ केडा सीगा आयर्न क्रोस, सिलवर क्रोस जा गोल्ड क्रोस ता ओ सीगा जी आयर्न क्रोस मोस्ट मोस्ट इंप्रोटेंट है कि उन्हों केडा क्रोस मिला सी आयर्न क्रोस अगला कुश्चन है नाजी दल नूं होर केडे नाम नाल जाने जन्द है मजदूर दल, नैशनल सोशलिस्ट वरकर्ज पार्टी राश्ट्री समाजवदी जर्मन मजदूर दल ता इस नूं नैशनल सोशलिस्ट वरकर्ज पार्टी दे नाम नाल जाने जन्द है ठीका बाद दे विचे दा नापया गया सी नाजी दल पहला इस दा नाम की सी नैशनल सोशलिस्ट पार्टी पहला इदे वेचे 6 मेंबर सी गे जोदो हिटलर नूं पता लगया के इन्ना दी विचारतार मेरे नाली मेलोदी जल्द्य दा हिटलर भी शामिल हो गया हिटलर बन गया सतमा मेंबर उस तो बाद इन्नाने इस पार्टी दी स्थापना कीती सी अगला कोशन है हिटलर दी बुक कदा नाम दस्थो मीन कैफ मेरा इमान दबिस्तान वोस्ट मोस्ट इंपोर्टन कोशन है मस्टर के अडर दे पेपरच आया भी हो या तो उस दी बुक कदा नाम सी का मेरा संगारश्य ठीका मीन कैफ अगला कोशन है हिटलर नूँ केडी जेल विच रख्या गया सी ता हिटलर नूँ जद उस ने दल दी स्थापन किती सी उस तो बाद समाजवादी विचारतरणा दी विरोध ता किसे पक्खद विच करण दे करके तो नूँ जेल होगी सी तोसनों जेडी जेल दे विच रख्या सी ओधा नाम सी लेंड़सबर्ग ठीका लेंड़सबर्ग नाम दी जेल दे विच रख्या गया सी अगला कोशन है नाजीवादी पार्टी दा चिन केड़ा सी जैने के सिंबल की सी गा नाजीवादीयां दा स्वास्तिका, iron क्रास, silver क्रास ता उन्ना दा सिंबल सी जी स्वास्तिका ठीका, केड़ा सिंबल सी स्वास्तिका अगला कोश्न है हिटलरनू जर्मनी दा चांसलर कदो मनाया गया एक वरी आपएदेच स्वास्तिका देखलेने अगला कोशन है दूज्जा विष्व जुद्ध कादोँ तोँ कादोँ तक लड़े आगया 211998 तो 141981 211998 तो 21955 221984 तो 211985 ता इgun दा सई option है 211989 तो 141989 पर जपान ने जमा लास्ट ते जाके आतम स्मर्पण किता सी जपान दे आतम स्मर्पण करवंद्यान नेनों सेट अगास्त आ गया सी थीका एसलें कई बुक्स दे विच्च चौदा अगास्त भी मनने आन्दा बख की कई वरी सई डेटे ही मननी जान दिया नेक्स्ट है क्वेशन नमबर अठारा है हिटलर ने पोलेंड ते कदों हमला किता ओप्शन नमबर एक है स्तारा स्तंबरू नी सुनता ली स्तारा अगास्त नी सुनता ली अठारा कुतूबर नी सुनता ली हिटलर ने पोलेंड ते हमला किता सी स्तारा स्तंबर नी सुनता ली हिटलर ने पोलेंड ते हमला क्यों किता सी ता की होया सी बरसाय दी जडी संधी होया सी पहलिए वीश वीशों धाल दिखातम हो गया सि तो जर्मनी दा टोटल नुखसाणी पूझावर पूलेज़ सिर्में मैं देतक में पूलेज धे गए जर्मनीले बदला लवे, ता हिटल्रों ने ए सब्दले लें की किता पोलेण टे हमला करता, क्यों कीता, क्यों क्यों केंदा वी जेडात तुसी पहले वीश्विजुद्य दे विच्छ सदा ही सखोय, आसी उस अनुं वापस देऊ, ठीका, वापस देऊ ता पोलेण ने की किता अधा मित्ताराष्ट्र नि पिछे लागे केई निगार'd करसा करता क्योंके मित्ताराष्ट्र क मेंны जे कर तेनी जर्मनी करनें कोई प्रब्लम् पूरबलम भी पहुंचाओं दा अची तेरा पूरा साहधे में पर जदों पोलेंड ते जर्मणी ने हमला किता तो कोई भी पोलेंडी मद्ध अलेट नहीं आया ठीका ता पोलेंड नू जर्मनी ने दो ही सेमिच वांडल या सी और दो ही सेकेड सी के एक सी का पच्छमी पोलेंड ठीका एक सी का पूर्वी पोलेंड और जेड़ा ता पच्छमी पोलेंड सी का वो ता जर्मनी ने आवदे कोल रा खलया ते पूर्वी पोलेंड के नूँ देता पूर्वी पोलेंड देता रशियान। ठीका एसलिए की होया जेडिये लड़ाई होई सी ना एव मतलब पूरा प्रोपर हमला नीं सी गा एक प्रकार दी चडपी सी गी एसले इसनु कई वरी नकली वार्द नाम नाल भी जाने आयांदा अगले कोशन चपा करांगे केंदे वी दूजे विश्व युद्ध दे केड़े टाइम नुँ नकली युद्ध जां फोनी वार केहा जांदा है most most important है स्तंबर 1909 तो 1940, 1940 तो 1909, 1902 तो 1905 ता केड़ा टाइम सी तो सी स्तंबर 1909 तो अपरेल 1940 एस टाइम नुँ नकली जुद्ध दे नाम नाल जाने आयांदा है क्यों के एदे विच्च कोई पूरी तरा वड़ा हमला नी होया सी सिर्फ समुंद्री चडपाई होन्या सी वी एक ट्रेलरी सी गया सगन्याप्मा ठीका ता एस कारकेश नुँ नकली लड़ाई क्या है मतलब असली लड़ाई था हले लगग नी सी असली लड़ाई नहीं लगगी सी एगला कोश्ण है दस मई उन्नी सो चाली नुँ कौन इंगलेंड दे नमें पीम बने मोस्ट मोस्ट इंपोर्टन्ट कोश्ण हा ता की होया जदों जर्मनी ने पोलेंड नुँ जत्त ले आ ता उस्तो बाद जर्मनी ने बिना किसे विरोध दे डेनमार्क ते भी कवजा कर लिया ठीका फिर डेनमार्क तो बाद नाल दी नाल नार्वे ते कवजा कर लिया और जो नार्वे ते कवजा किता इंगलेंड चौनदा था सी वोदी मद्द करे पर टाइम तो पहला हो दी मद्द नहीं कर सक्या फेर की किता इना ने नार्वेतो बाद हॉलेंड ते बैजियम ते भी गाउजा कर ले ता इंगलेंड विच्छो दो कौन सी गा जो दो इना ने कवजा किता ता पीम सी गा चैंबरलीन ठीका चैंबरलीन नूँ बाच अधे तो उतार देता गया फिर नमाप्रदान मंत्री बना अगया पर ओवी कोज नहीं कर सके जर्मन से ना देगए ठीका थोड़े टाइम देविच्छ देन्मार्ग ते नारवेत नाले उन्नाने हालैंड ते बेल्जियम ते भी कवजा कर लिया जाएंगोगा हालैंड पिल्जियम ते वी कवजा कर लिया अगला कोश्ण है जर्मणी जर्मनी ने फ्रांस ते कदो बामत मा का किता जड़ा मात तपूर्ण हमला सी ना ओता फ्रांस ते किता जर्मनी ने most most important ब्रतेन दी लड़ाई ते फ्रांस दी लड़ाई ए most most important ते इत्थे की होया पहला ता आपकोश्ण देखले निया केने 12 जुलाई 1940 10 जून 1940 10 मैं 1940 उन जर्मनी ने फ्रांस ते कदो बामत मा का किता जी तो किता जी 10 जून 1940 तक की होया उदों जर्मनी दे विच्च कौन सीगा PM जानी के head पाल बिनाड सीगा ठीका पाल बिनाड फ्रांस दा head सी ता जुदों नानु पता लागे के फ्रांस ते लगातर हमले हो रहा तो नानु की हिता मार्शल हेनरी फ्लिप पतेन नु नमा परदान मंत्री बनाता ठीका पर जर्मनी ता इन्ना जादा शक्ती सालीस या इन्ना उदे कुले हत्यार सीगा विच्च कौन ता ओविनी रोक सक्या ठीका 22 जून 1949 फ्रांस ते जर्मनी ते विचकार समझा उत्ता होया ठीका समझा उत्ता कदों होया सीधों मा दे विचकार है 22 जून 1949 हुन समझा उत्ते दे विचकी होया समझा उत्ते दे विच चों कहिंदे वी जेढ अब्दा फ्रांस आ वी जर्मनी कहन ते शीजान नू देदेव ता फ्रांस न애 अब्दा ही सच्छ से जर्मनी नू देता ठीकाँ ठीका, तो अध्दा रहागा फ्रांस दे कोल, मतलब हैंरी पतेन दे कोल रहागा अध्दा और की होया इने की किता आवदा मोख दाफ्तर बना लेा मोख ओफिस कह सागे दाफ्तर यह बना लें से उने वीची देविच्च विची जगा ता नाम हैगा ठीका उत्थे बना लिया और विची फ्रांस तो की पाब है ठीका विची फ्रांस दा की मतलवा कि ओपाग जी देते फ्रांस दा शाशन सी ठीका ओपाग जो फ्रांस कोल सी यद्दा ता जर्मनी कोल जावड़ा पर प्रोपर की होया भी फ्रांस काट पुतली बाणके रहेगा सी जर्मनी ने हाथ वेच्छ ठीका त्योंकि अद्धा फ्रांस की ने खोले जर्मनी ने ठीका जी सो आजलाई सिर्फ एन नहीं सो एनना नू पहला बदिया त्रीक के नाल तुसी कार लेना फिर कोश कोशन रहेगे मोस्ट एंप्रोटेंट हो आप अगली वीडियो दे विच करांगे थैंक्स फोर वाचिंग